सभी प्यारे दर्शक भाई बहनों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। ज्योतिष के संदर्भ को बहुत बारीकी से समझने के लिए आप हमारे साथ में हर प्रकार के सब्जेक्ट्स को देखने के लिए बने रहें। प्रयास यही है कि हम आपको अपनी अनुभवशीलता के साथ ग्रंथ अनुमोदन, ग्रंथ अवलोकन, ग्रंथ अध्ययन इत्यादि के माध्यम से आपको सटीक मार्गदर्शन दे सकूं। मेरा लक्ष्य है, मैं पुनः कहूंगा, लक्ष्य मनुष्य का जरूर निर्धारित होना चाहिए। तो मैं ज्योतिषी हूं ये कभी नहीं कहता हूं, क्योंकि मैं ज्योतिष के बारे में एक अध्ययन करने वाला मात्र छात्र हूं, क्योंकि गहन सागर की गहराई नापने के लिए शक्कर की गुड़िया की क्षमता नहीं होती। उसी भांति से मैं उस परम महासागर परम पिता के ज्योतिष स्वरूप तत्व को कैसे जान पाऊंगा। चलिए हम आज का संदर्भ आपको बता दें। जन्म कुंडली में हम जो इस समय चर्चा कर रहे हैं वह है तीसरे भाव की। तीसरा भाव जो लग्न से तीसरा घर होता है, ये लग्न है। जन्म होने पर लग्न उदय होता है, उसके बाद श्रृंखला शुरू होती है उसके कर्मों की, भोग की, भोजन की। अब उसे भोग भोजन देने के लिए हाथ मजबूत होने चाहिए। तीसरा घर आपकी बाजू है, तीसरा घर आपकी भुजा है, इसीलिए तीसरे घर को भुजा कहा गया। तीसरा घर भाई का भी है, छोटी बहनों का भी है। यदि आपका तीसरा भाव मजबूत होगा तो आपकी भुजा मजबूत होगी, आपके भाई मजबूत होंगे, आपके मित्र मजबूत होंगे, आपकी हवाई यात्राएं मजबूत होंगी। लेखन कला, क्योंकि तीसरा घर लेखन कला भी है, आपकी राइटिंग मजबूत होगी। बहुत बारीकी से समझिएगा, ये सभी के लिए है।
तीसरे घर पे बैठे हुए ग्रह आपके छोटे भाई बहनों के विषय में बताते हैं। यही नहीं, तीसरे घर में बैठे हुए ग्रह आपके मित्रों की कैटेगरी क्या है यह भी बताते हैं। तीसरे घर को भाग्य संवर्धन करने वाला कहा गया है, यानी जिस व्यक्ति के पास पराक्रम है, पुरुषार्थ है, साहस है, वह व्यक्ति ही भाग्यशाली बनता है। तो यहां से भाग्य की शुरुआत हो जाती है। तो व्यक्ति जब पैदा होता है तो दूध मांगता है, दूसरा घर बन गया, तीसरा घर बन गया उसके छोटे भाई बहनों के लिए। यदि तीसरे घर में बैठे हुए पाप ग्रह ज्यादा होंगे तो एक चीज मैं कहूंगा, पाप ग्रह तीसरे घर में होना बुरा नहीं है, लेकिन पाप ग्रह पर मिश्रित दृष्टि होना बुरा है। तीसरे घर में पाप ग्रह, जैसे मान लीजिए आप केतु को पाप ग्रह मानते हैं, यदि तीसरे घर में कहीं केतु के साथ कोई शुभ ग्रह बैठ जाए, मान लीजिए बृहस्पति बैठ जाए, तो ऐसी अवस्था में जातक को उत्साह, वीरता, धीरता दिखाने का अवसर जरूर आता है। बलवान होगा, शूरवीर होगा, मिलिट्री मैन होगा, मिलिट्री में आगे जल्दी से उसको सफलता मिलेगी। तीसरा घर विपरीत राजयोग कारक भी होता है। तीसरे घर से हमारे छोटे साले की पत्नी एवं छोटी साली के पति का भी पता लगता है। क्यों? कि सप्तम घर जो है वो पत्नी का है और सप्तम से तृतीय यानी नवम घर पत्नी के पुरुषार्थ और पराक्रम का है और पत्नी के छोटे भाई बहनों का भी नवम घर है। इसलिए नवम घर छोटे साले की पत्नी, तीसरा घर। कई बार हमने देखा, हमसे किसी ने प्रश्न भी किया कि किसी व्यक्ति का अपने छोटे साले की पत्नी के साथ संबंध है नाजायज, इसमें हम कैसे जाने की है या नहीं। हमने कहा तीसरा घर देखिए, तीसरे घर पे यदि नवम भाव से ठीक सप्तम भाव में तीसरे घर में सप्तमेश बैठा होगा आपका सप्तमेश बैठा होगा तीसरे घर में, द्वादशेश बैठा होगा या धनेश भी बैठा हो नीच का, तो किसी व्यक्ति का अपने छोटे साले की पत्नी यानी सरहज के साथ नाजायज संबंध भी हो सकता है। और जब मैंने कहा तो उसने कुंडली का अन्वेषण किया, पाया तीसरे घर में वास्तव में द्वादशेश बैठा हुआ था, सप्तमेश की दृष्टि थी। सप्तम भाव क्या है? भोग भाव भी है, द्वादश भाव भी भोग भाव है। चलिए, ये तो हो गई बहुत सारी बातें। अब हम चर्चा कर लें तीसरे घर से वायुयान की यात्राओं का भी संयोग होता है। यदि तीसरे घर में आकाश तत्व की राशियां हों और शुभ ग्रह वहां को देखता हो एवं वह भी आकाश तत्व से युक्त हो, तो ऐसा व्यक्ति प्रायः जैसे पायलट हो सकता है एवं जो संवाहक होते हैं, संवाहक संवाहिकाएं, जिनको इंग्लिश में आप एयर होस्टेस कह सकते हैं, वो भी होता है। तो तीसरे घर में यदि आकाश तत्व के राशि उदित हो और जैसे यहां पे बैठे हुए तीसरे घर में आकाश तत्व वाले ग्रह हो, तो भी व्यक्ति हवाई यात्राएं अत्यधिक करता है। चलिए, अब तीसरे घर में बैठे हुए यदि ग्रह शुभ हैं तो व्यक्ति शुभ कर्म करता है, लेकिन सौम्य ग्रह अगर तीसरे बैठे जैसे चंद्रमा, शुक्र, बुध इत्यादि, तो ऐसा जातक गऊ की तरह होता है, बहुत ज्यादा चालाक, होशियार, एक्टिव नहीं होगा, धर्मनिष्ठ होगा, साधु पुरुष होगा और साधुओं के साथ उसके तालमेल बने बनेंगे। यह बात भी आपको तीसरे घर से ही देखनी चाहिए। अगले सब्जेक्ट की तरफ हम पुनः चलते हैं। तीसरा घर विपरीत राजयोग कैसे तैयार करता है। जैसे हम यहां एक उदाहरण के लिए लग्न ले लेते हैं। मान लीजिए हम सिंह लग्न ले लेते हैं, क्योंकि कोई ना कोई लग्न बिठाना जरूरी है, ठीक है।
अब ध्यानपूर्वक देखिएगा, ये राशियां हैं, गिनती नहीं है। तीसरे घर में अब यहां का स्वामी कौन हो गया? शुक्र हो गया। ध्यानपूर्वक देखिएगा, यदि शुक्र अष्टम घर में बैठ जाए, कलर चेंज कर दूं ताकि आपको साफ दिखे। यदि तीसरे भाव का स्वामी शुक्र है, अष्टम बैठ जाए, अब देखिए विपरीत राजयोग कैसे बनता है। तीसरे घर का स्वामी अष्टम बैठ गया, अब तीसरे घर के स्वामी के ऊपर द्वादशेश भी आकर बैठ जाए। द्वादशेश कौन है? चंद्रमा है। और तीसरे घर के स्वामी के ऊपर यहां पर बैठे हुए शनि महाराज की दृष्टि पड़ जाए। देखिए कैसे बना विपरीत राजयोग भी बन जाता है। जब तृतीय स्थान का स्वामी अष्टम स्थान पे बैठ जाए और अष्टम स्थान पे बैठे हुए स्वामी ग्रह को कोई शुभ ग्रह ना देखते हो, सब अशुभ ग्रहों से पीड़ित हो। यहां चूंकि शुक्र चंद्रमा शुभ दिखाई पड़ते, लेकिन तृतीयेश होने के कारण, द्वादशेश चंद्रमा होने के कारण अशुभ है। ठीक है, कर्मेश होने के कारण शुक्र अष्टम बैठे हुए बृहस्पति की राशि में अशुभ अवस्था में है और फिर शनि की दृष्टि पड़ रही तीसरी। ऐसी अवस्था में जातक का यदि जन्म हुआ है तो वह विपरीत राजयोग वाला कहलाएगा। यानी ये इसका जो जन्म है बेशक गरीबी में हुआ हो, लेकिन ये आने वाले कल में जैसे ही इसका समय पांच छह ग्यारह और ग्यारह सात अट्ठारह, जैसे ही कैसे गिना मैंने आपको मैं बता दूं, पांच का अंक लिया, छह का लिया, ग्यारह हो गए, छह पांच ग्यारह और सात अट्ठारह, जैसे ही ये अट्ठारह के उस पार जाएगा इसका विपरीत राजयोग शुरू हो जाएगा। ये मेरी गणना है, जिम्मेदारी लेता हूं मैं, और मैंने इससे ग्रह देखे हैं और कुंडलियों पर विश्लेषण विश्लेषण भी किया है, उसका साक्षात हमने असर भी देखा है। यह तो बात हो गई तीसरे घर के स्वामी पर। चर्चा मैंने और भी कर ली थी। तीसरे घर के स्वामी से भाई बंधुओं का भी ध्यान करना चाहिए। तीसरे भाव का स्वामी अष्टम चला जाए और पुनः बुरे ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो छोटे भाई बहनों का सुख नगण्य हो जाता है। अगर गिनती में है भी तो अनगिनती वाली बात करेंगे, यानी सुख नहीं होगा। तो इन छोटी छोटी बातों को हमें समझना होगा। अब करते हैं बात उपाय की। जब किसी व्यक्ति का तृतीय भाव का स्वामी विपरीत राजयोग न बना रहा हो तो ये उपाय करना, या फिर विपरीत राजयोग बन रहा है तो भी उपाय कर सकते हैं। मान लीजिए तृतीय भाव का स्वामी अष्टम चला गया, षष्ठेश देख रहा है, ऐसी अवस्था में इसे शुभ करना हो जातक को तो क्या करना चाहिए? शुभ रत्न हीरा, क्योंकि तृतीय स्थान पर जब हीरा ये व्यक्ति पहनेगा मिड फिंगर में, या शुक्र रत्न, सर्वोत्तम तो हीरा है, लेकिन सेकेंडली फायर उपल भी ले सकते हैं। उससे और नीचे आ जाओ तो मोजोनाइट या जरकन भी ले सकते हैं, तो भी इस व्यक्ति को लाभ होगा। और अगर छोटे भाई बहन हैं तो शुक्रवार के दिन, चूंकि यह शुक्र की राशि में है इसलिए शुक्रवार के दिन भाइयों को, बहनों को सुंदर वस्त्र, चांदी के वर्के से लगा हुआ कोई मिष्ठान, ठीक है, चांदी का द्रव्य भी दे सकते हैं, सिक्का भी दे सकते हैं। और छोटे भाई बहनों को शुक्रवार के दिन खास तौर से आप मीठा वस्तु प्रदान करें। आपका तृतीयेश मजबूत होगा, आपकी कार्यशैली मजबूत हो जाएगी। ये बात मैंने की। अब तृतीय भाव में प्रत्येक राशियों पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन इस वीडियो में नहीं करेंगे। कैसे? जैसे यहां पर मेष राशि जिनकी बनती है, यहां पर वृष राशि जिनकी बनती है, मिथुन राशि जिनकी बनती है, उनको क्या और कैसे प्रतिफल मिलेगा, अगले वीडियो को देखना ध्यानपूर्वक। अब इसमें आपको जो समझ में ना आया हो वह बात हमें जरूर बताएं। मैं पुनः कह दूं, मेरी जो चर्चा रही है मुख्य तौर से विपरीत राजयोग की रही है। जातक का अपने साले के पत्नी के साथ नाजायज संबंध का, जातक कितना शूरवीर होगा, बलवान होगा, जातक के भाई बहन इत्यादि के बारे में भी चर्चा है। छोटे से वीडियो में आपको शायद समझ में आ गई हो तो आप खुद कहेंगे कि हमने देखा। अब यह वीडियो मैं यहाँ विराम दूंगा। अगले वीडियो में आपके साथ चर्चा करूंगा तृतीय भाव में मेष से लेकर मीन राशि तक होने पर जातक को किन अवसरों की प्राप्ति होती है, जातक का बल, पराक्रम, पुरुषार्थ, जातक के मित्रगण कैसे होंगे और जातक की स्थिति मजबूती कैसी होगी। पुनः चर्चा में आएंगे, तब तक लेते हैं विदा। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।